आज हम बात करेंगे IBS reversal treatment. Irritable bowel syndrome क्या ठीक किया जा सकता है, क्या इसको रिवर्स किया जा सकता है, क्या इसको कम्प्लीटली ठीक करना संभव है? आंसर इज़ कम्प्लीटली यस, इसको ठीक किया जा सकता है, इसको मैनेज किया जा सकता है। और एक five step scientific formula I will offer you, मैं आज आपको दूंगा और वो आपको काफ़ी हद तक ठीक करेगा और आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो यदि आपको IBS है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम से आप परेशान हो, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया या पेट दर्द, या आपका वेट घट रहा है, या फिर आपको आ, बहुत ज़्यादा आप एंशियस रहते हैं या स्ट्रेस में रहते हैं, तो आपको आ, फिर ये video देखना चाहिए और सभी लोगों को ये शेयर भी करना चाहिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो video को सब्सक्राइब करिए और आप अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे एक ब्लेसिंग्स, एक सपोर्ट हमें मिलेगा। लगातार IBS के साथ जो समस्याएं हैं वो लोगों की कॉम्प्लिकेटेड हो रहे हैं, लोग परेशान हैं, लेकिन कहीं हेयर एंड there solution नहीं मिल रहा है। यदि आप बार-बार टेस्ट कराते हैं, बार-बार डॉक्टर बदलते हैं IBS में, और बार-बार आप एंटीबायोटिक लेते हैं या फिर कोई दर्द की दवाई लेते हैं, या फिर आप कोई एक्स वाई जेड चूरन या इस तरह की चीज़ें भस्म ट्राई कर रहे हैं, तो आप रुकिए, समझिए, बैठिए, देखिए इस video को, समझने की कोशिश करिए, तर्क करिए और उसके बाद फिर आप फैसला लीजिए, तो ये आपके हित में होगा। सबसे पहली बात है कि आप खुद से बात करें पहले। क्या आपको कोई मानसिक तनाव है? क्या आपको कोई ट्रॉमा था? ये बीमारी कैसे शुरू हुई? उस समय आप किस स्थिति में थे? ये सब चीज़ें आपको सबसे पहले सोचनी है। सबसे पहला पॉइंट ये है, टॉक टू योर सेल्फ, और कोशिश ये करिए कि आप न्यूट्रल होके अपने health को एनालाइज कर सकें। दूसरे नंबर पे आता है कि आप अपने फूड के बारे में सोचिए कि आपको कौन सा ऐसा फूड है जो आपको ट्रिगर करता है। पर्सनलाइज अप्रोच की ज़रूरत है इसमें। आपको हो सकता है मिल्क से प्रॉब्लम हो, एग से प्रॉब्लम हो, मटन से प्रॉब्लम हो, या फिर कुछ दालें या कोई अनाज पर्टिकुलर ऐसा हो सकता है जिससे कि आपको ट्रिगर होता है। इसको समझने के लिए है कि यदि आपको खाना खाने के बाद हैवीनेस लगता है, पेट में दर्द होता है, ब्लूटिंग बहुत ज़्यादा होती है और अगले दिन आपको कॉन्स्टिपेशन महसूस होता है, तो आपको पिछले दिन आपने क्या खाया उसको लिस्टेड करना होगा और उसमें ये समझने की कोशिश करनी होगी कि ऐसा कौन सा अलग खाना खाया था कि या ऐसा कौन सा खाना है कि जो आपको ट्रिगर कर रहा है या इंडाइजेशन पैदा कर रहा है या आपको ओवर मतलब फ्लो कर रहा है, हार्डनेस पैदा कर रहा है पेट के अंदर। तो ये सब आपको देखना होगा। तो यदि कोई ऐसा फूड है तो पर्सनलाइज, पर्सनलाइज अप्रोच लगाइए और इमीडिएटली उसको आप बंद कर दीजिए।
तीसरे नंबर पे आप अपने मानसिक स्वास्थ्य को एनालाइज करिए। क्या आपको एंजाइटी है, क्या आपको ओसीडी है, कोई ट्रॉमा तो नहीं है, कोई फियर तो नहीं है, फियर ऑफ इलनेस तो नहीं है, बड़ी बीमारी का वहम तो नहीं है। तो आपको अपने मानसिक स्वास्थ्य को एनालाइज करना होगा। उसको स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य को एनालाइज करने का सबसे बेहतर तरीका है कि जो सबसे नज़दीक दो या तीन लोग हैं उनसे आप बात करिए और उनसे आप न्यूट्रल होकर पूछिए अपने बारे में, वो आपको आइडिया देंगे। वो आपके दोस्त हो सकते हैं, पेरेंट्स हो सकते हैं, टीचर हो सकते हैं या और भी कोई हो सकता है, लेकिन जो लोग आपको सबसे ज़्यादा क्लोजली मॉनिटर करते हैं उनसे आप बात करिए और वो आपको थोड़ा सा आइडिया देंगे। यदि इस तरह का कुछ है तो आप सीबीटी COUNSELING थेरेपी लीजिए। COUNSELING से बहुत बड़े फ़ायदे होते हैं। मोटिवेशनल थेरेपी लीजिए और पॉजिटिव एंगेजमेंट आप तलाशिए लाइफ में। आप बिजी रहिए, दिमागी रूप से आप जितने बिजी रहेंगे, जितने एक नए पॉजिटिव एंगेजमेंट में जाएंगे, उतनी आपकी प्रॉब्लम कम हो जाएगी। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है फिफ्थ के ट्रीटमेंट क्या हो। देखो, IBS का दुनिया भर में कोई सेट ऑफ ट्रीटमेंट नहीं है। symptoms को केवल मैनेज किया जाता है। इसके लिए कोई रेगुलर दवाई खाने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है। IBS एक ट्रिगर है और ये ट्रिगर आता है आपके ब्रेन से। मतलब यदि आप मानसिक तनाव में हैं, स्ट्रेस में हैं, डायलेमा में हैं, कन्फ्यूजन में हैं, या फिर आपको कोई और मेंटल या cognitive इशू है, तो आपको बॉडी के अंदर चार लेवल पे symptoms नज़र आएंगे। या तो आपको लगेगा कि आपको दिल का दौरा पड़ने वाला है, या आपको एनजाइटी हो जाएगी कि आपके दिल की धड़कन बढ़ गई है, आपको कुछ नसें फटने वाली हैं, या पेट में कुछ महसूस होगा, या फिर बॉडी पेन आएगा। यानी कि आपका जो दिमागी स्ट्रेस है वो चार लेवल पे हिट करता है आपको। अब जो IBS वाले मरीज होते हैं उसको पेट में ऐसा कुछ लगता है, लेकिन क्लिनिकली मेडिकली बहुत कुछ होता नहीं है और कुछ निकलेगा भी नहीं। इसको आप एक वहम की स्थिति मान सकते हैं, एनजाइटी मान सकते हैं या ओसीडी मान सकते हैं। यानी शारीरिक लक्षण होते हैं लेकिन ये समस्या दिमागी होती है। तो इसमें डॉक्टर कई बारी S S R type of the medicines या एनजाइटी को टैपर करने या ओसीडी को टैपर करने के लिए कुछ दवाइयाँ देते हैं जिनके अपने बहुत अच्छे प्रभाव भी होते हैं। तो वो दवाई आप डॉक्टर के कंसल्टेशन से ले सकते हैं। बट IBS का यदि आपको लगता है इस तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो कंसल्टेशन के साथ साथ आप COUNSELING लीजिए, उस डॉक्टर के पास जाइए कि जो आपके ट्रीटमेंट के साथ साथ आपके COUNSELING वाले पार्ट को भी समझें और आपकी COUNSELING भी करें। तो ये आपके लिए एक राइट ट्रीटमेंट होगा और इससे आपकी बीमारी बिल्कुल रिवर्स हो जाएगी। विद इन अ थ्री मंथ्स बहुत सारे लोग हमारे आप पास विजिट किए हैं, वो ठीक भी हुए हैं। और पिछले बीस साल से मैं इस तरह के पेशेंट को देख रहा हूँ, आज तक वो ज़िंदा हैं, हेल्दी हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो IBS में ना तो IBS से कैंसर होता है, ना कोई मरता है और ना ही आपकी जो लाइफ है वो कम होती है। लेकिन हाँ, क्वालिटी ऑफ लाइफ ज़रूर प्रभावित होती है। तो इमीडिएटली आप डॉक्टर के पास जाइए और डिस्कस करिए सब। Thank you very much and take care yourself.